दोस्तों अगर ऐसा हो कि बहुत ही कम investment में हम हमारा कोई एक brand खड़ा कर पाएं तो इससे बैदरीन बात कोई और हो नहीं सकती दोस्तों आज हम आपको एक ऐसे business के बारे में बताएंगे कि जिसमें आप बहुत ही कम investment में लगबग लगबग देड़ से 2 लाग के अंदर आप अपना खुद का एक brand बना सकते हैं और बहुत ही successfully आप पार्केट में उसे launch भी कर सकते हैं दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं sellotep business के बारे में तो आज हम बात करेंगे कह 11 बीजनस में costing कितनी लगती है इसमें material क्या लगता है इसके लिए कौन से machines यूज होती है इसके लिए कितने space की जरूध होती है इसके लिए कौन से registration की जरूध होती है तो दोस्तों वीडियो में बने रही है दोस्तों अपने अगर हमारा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज प्लीज सब्सक्राइब कर ले और बगल वाले घंटे को भी दबादें क्योंकि हम लाते रहते हैं नए-नए बिजनिस आइडियाज और नएनी जैनकारी के वाला तो आइए दोस्तों हम देखते हैं कि कोंसी मशीन के आशिकता होती है इस में आपको दो तज़्के के मशीन सकी palabras होती है एक होती है कौर कटिंग मशीन जो आप देखते हो कि जो टेप के अंदर में एक गत्ता होता है उस गत्ते में वो पुरा टेप लपेटा होता है तो उस गत्ते को कटिंग करने के लिए जो मशीन होती है उसे कहते हैं कोर कटिंग मशीन इसमें आप गत्ते को अलग-अलग आपकार में कट कर सकते हैं यह जो गत्ता होता है यह जो है मार्केट में 25 रुपे से 30 रुपे पर केजी के हिसाब से मिलता है तो इसे खरिदने पर आपको इसमें अलग-अलग साइज के जो स्केल्स होती है वो set करने होती है और वो set करने के बाद आप इसे अलग-अलग size में जैसी भी आपकी order है उसमें आप उसे cut कर सकते है इसमें जो दूसरी main machine की आप सकता होती है उसे कहते हैं यह जो मशीन होती है इसे जो सेलोटेप होता है वो हमें मार्केट से जो raw material में मिलता है वो मिलता है 100 रुपे से तो 1.500 रुपे पर kg के हिसाप से वो kg के हिसाप से मिलता है और हमें जो हम पहली machine से जो हमारा गत्ता निकालते है उस पर हमें यह tape जो होती है वो roll करने होती है तो यह जो दूसरी machine है इसके द्वारा उसे set कर सकते है जैसे आपने गत्ते को जिस size का cut किया है आपको यह उसको दूसरे machine में डालना होगा और दुसरे मशीन में डालने के बाद में आपको उसमें भी जो है साइस सेट करना होगा कि आप उसमें जो टेप है उस पर कितना चिपका सकते हैं और मिटर के इसाब से आपको हो जो टेप है वो चिपकाने होती है तो आपका जो पर्चेसिंग होता है वो किलो के इसाब से होता है और आपका जो सेलिंग होता है वो मिटर के इसाब से होता है तो इसमें जो प्रॉफिट मार्जिन है वो लगबग लगबग 50% से तो 70% तक के आपको इसमें profit होता है दोस्तो इन दोनों machines की जो cost होती है वो लगब लगब आपको 75,000 से 1,00,000 के आसपास होती है और इस business को करने के लिए आपको कोई बहुत बड़े area की ज़रूरत नहीं आप इस business को घर से भी start कर सकते हैं और आप घर के ही electricity को भी use कर सकते हैं या commercial connection भी आप ले सकते हैं तो आइए दोस्तों अब हम देखते हैं इसका registration process क्या है आपको इसका registration process है बहुत ही जादा easy है इसमें आपको द्योगादार registration होता है वो करना होगा उसके बाद में आपको जो GST नमबर है वो लेना होता है बिजनस के नाम से वो लेना होगा अब हम बात करेंगे इसके branding के बारे में दोस्तों इतना अच्छा टेप आप बना रहे हैं तो उसे किसी न किसी अच्छे designer के पास आप देजिए और आपका खुद की company का बहुत ही अच्छा आप logo बनाई है उस logo बनाने के बाद में जो उसकी packing होती है उसे आप टेप के उपर चिप कहिए जब आपका brand बहुत अच्छे तरीके से उसमें दिखेगा तो उतने ही अच् अच्छा और आपका नाम उतना अच्छे तरीके से बाहर मार्केट में प्रोफेशनल वे से जाएगा तो दोस्तों मेरा आपसे रिक्वेस्ट है कि आप इसकी packaging पर जबसे आचा ध्यान दीजिए और packaging के बाद में आप इसकी कीमत है इसके उपर जो समी चीजी लिखी होती है वह बहुत ही अच्छी तरीके से आप डिजाइन कर सकते हैं तो दोस्तों अब हम बात करेंगे इस प्रोड़क के marketing के बारे में दोस्तों marketing की जो process होती है इस नजमें जब आप खुद का एक brand खड़ा करते हैं जब आपको खुद का product बेचना होता है तो आपको अलग-अलग पर करें के से इसकी marketing करने होगी लोकल लेवल पर तो आप इसे पेपर आड़ कर सकते हैं इसके वर्डिंग्स लाए सकते हैं और डिजिटल मार्केटिंग कर सकते हैं इसके अलावा आपको salesman भी रखने होगे जो शॉप में जागर के किराना शॉप है उसके बाद में जो कट जो जो salesman है वह वहाँ पर wholesale rate में आपका प्रोड़क्ट बेश सकते हैं इसके अवाबा एक और रास्ता है आप आपका जो प्रोड़क्ट है उसे इंडिया मार्ट और कॉंपर भी रिजिस्टर कर सकते हैं ताकि अगर आपका प्रोड़क्ट का रिटेलर्शिप अगर किसी को लेना है अगर सेटी में तो भी आपसे वह कॉंटेक्ट कर सकता है तो दोस्तों आपको इस तरह से मुल्टिमल मार्केटिंग भी इसमें करने होगी और इस तरह से आप अपका पुछ का एक बहुत बढ़ा ब्रैंड खड़ा कर सकते हैं तो दोस्तों इस पूरे और बिजिनस में मार्केटिंग है तो इस बिजिनस के बारे में दोस्तों यह था इस बेसिक आइडिया तो दोस्तों फिलाल की विडियो में बस इतना ही हम इसी तरह के इनोविटिव आइडिया हमेशा लाते रहते हैं तो हमारे चैनल को जरूर जरू सब्सक्राइब कीजिए और बिल कीजिए तो दोस्तों अगले वीडियो में फिर से मिलते हैं तब